Hi everyone, welcome back to my channel. तो मैं अभी पढ़ ही रही थी करंट अफेयर्स, आप लोगों को दिख भी रहा होगा जैसे ये रजाई है और ये मैं बेड पे बैठी हुई हूँ क्योंकि आजकल ठंड बहुत है उत्तराखंड में, इनफैक्ट पूरे ही नॉर्थ इंडिया में। तो आ, मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोगों को एक अपडेट दूँ, मैंने कितना जो है SBI clerk mains के लिए कवर अप कर लिया है। तो बात करते हैं करंट अफेयर्स की। करंट अफेयर्स की अगर मैं बात कहूँ तो मेरा दिसंबर कंप्लीट मैंने कर लिया है और ये मैंने किया है स्टडी आईक्यू से। और मैं बता देती हूँ मैंने मतलब स्टडी आईक्यू की कौन सी पीडीएफ की है जो डेली बेसिस पे आती है ना, जैसे करंट अफेयर्स फर्स्ट डे के, सेकंड डे के, वो सब। अभी मैंने सिर्फ वो पीडीएफ की है जो फ्री रहती है, ठीक है। उसका जो डीप वाला है अभी वो थोड़ा सा करना बाकी है क्योंकि मैं सोच रही हूँ लास्ट के जो दो दिन बचेंगे ना उसमें दिसंबर और बहुत अच्छे से करूंगी। तो दिसंबर अभी मैंने फिलहाल उस पीडीएफ से कर लिया है, मतलब ये लगा लो दिसंबर का एटी परसेंट ऑलमोस्ट डन है, ठीक है। और आज आपको दिख रहा होगा मैं अक्टूबर लेके बैठी हुई हूँ। नवंबर मैंने थोड़ा सा किया हुआ है और जो अक्टूबर है ना ये मैंने I B P S P O mains के टाइम पे पूरा किया हुआ था अच्छे से। तो मैं सोच रही हूँ आज और कल में अक्टूबर का पूरा निपटा दूँ और उसके बाद फिर मैं नवंबर कर लूँगी। मतलब ये है कोशिश दस से पहले पहले दस या फिर ग्यारह तक मैं कर दूँ तीन महीने के आ, सारे कंप्लीट, ऐसा मतलब मैं सोच रही हूँ। और जो मॉक टेस्ट है, मॉक टेस्ट मेरा जो था पीएम का सब्सक्रिप्शन वो एक्सपायर हो गया, तो फिर आज तो मैं मॉक टेस्ट नहीं दे पाई। और फिर मैं सोच रही हूँ अब मैं थोड़ा सा करंट अफेयर्स आज और कल कर ही लेती हूँ और फिर परसों से मॉक टेस्ट दूंगी और जो भी होगा उसमें स्कोर वो मैं बता दूंगी। अब पता है क्या, मॉक टेस्ट के स्कोर को आप लोग इतना ज़्यादा वो मत लेना, मतलब बहुत ज़्यादा एक तरीके से बर्डन मत लेना खुद पर, क्योंकि प्रैक्टिस मैटर करती है। जैसे मैंने आपको बताया था प्रैक्टिस कर लो, मॉक टेस्ट दो, और जो चीज़ नहीं आ रही है स्पेशली जो आ, होते हैं ना वो वाले सम अरिथमेटिक के, उन पे ज़्यादा ध्यान देना, क्योंकि वहाँ पर डीआई तो हमें करनी ही होती है, लेकिन क्या पता जो वहाँ पर अरिथमेटिक आए वो डुएबल हो। और कुछ कुछ अरिथमेटिक के जो क्वेश्चन होते हैं वो टू मार्क्स के भी होते हैं, तो ये आप लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। जैसे I B P S P O mains में था ना, कुछ कुछ टू मार्क्स के क्वेश्चन थे, तो इसमें भी होंगे, तो ये चीज़ काफ़ी फ़ायदेमंद रहती है। आप लोग अरिथमेटिक के क्वेश्चन प्रैक्टिस ज़रूर करना, मॉक टेस्ट से ही करना, ज़्यादा किसी दूसरे सोर्सेज से मत करना क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा आप लोगों का। तो मैंने आपको बता दिया करंट अफेयर्स का। इंग्लिश की अगर मैं बात कहूँ तो इंग्लिश का मैं सेक्शनल मॉक दे देती हूँ, फ़ोन से ही दे देती हूँ, मैं लैपटॉप नहीं खोलती इस चीज़ के लिए। बट इंग्लिश का क्या है, मैं मॉक दे देती हूँ, मेंस का ही देती हूँ, मेंस के जो सेक्शनल होते हैं ना वो। तो सेक्शनल जो है मैंने जैसे बताया पीएम का, पीएम का जो सब्सक्रिप्शन है वो तो एक्सपायर हो गया, तो अड्डा पे जो क्विज होती है ना मेंस की वो भी दे देते हैं, वो थोड़ी सी बीस बीस मिनट वाली जो होती है तो वहाँ से दे दो आप, ठीक है। और मतलब जिसको मॉक टेस्ट नहीं देने तो वो वहाँ से दे सकता है। मैं आपको बेसिकली सोर्सेज बता रही हूँ, अगर मतलब आपको पूरा मॉक टेस्ट नहीं देना तो। और दूसरी चीज़ ये भी है, अगर किसी को लगता है पूरा मॉक टेस्ट देने में बहुत ज़्यादा आप लोगों का टाइम जा रहा है तो आप क्या करो, सेक्शनल मॉक दे दो। जैसे एक दिन इंग्लिश और क्वांट का दे दिया, एक, एक दिन इंग्लिश और रीजनिंग का दे दिया, ऐसा कर सकते हो। मतलब अगर आपको लगता है करंट अफेयर्स का बहुत बर्डन है तो। अब मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगी करंट अफेयर्स को लेके ना, मतलब आप ये भी मत करना कि बाकी के तीनों सेक्शन में बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे। करंट अफेयर्स अगर आप लोग करना चाहते हो बहुत अच्छे से तो उसके लिए ना बहुत पहले से पढ़ना पड़ता है। लास्ट टाइम पे इतनी जल्दी करंट अफेयर्स नहीं हो पाते और फालतू में आप लोग स्ट्रेस्ड और हो जाओगे। तो कोशिश ये करो भले ही दो महीने का करके जाओ, लेकिन बहुत अच्छे से करके जाओ, क्योंकि जो होता है मोस्टली वो करंट का ही पूछा जाता है, इतना ज़्यादा पुराना कोई नहीं पूछा। तो थ्री मंथ्स का अगर आप लोग कर रहे हो तो मुझे बहुत सही लग रहा है, तीन मंथ का काफ़ी ठीक है। I B P S P O mains में भी आपने देखा था लेटेस्ट, लेकिन ये एस बी आई या एस बी आई का कुछ कह नहीं सकते, बट फिर भी अभी तक जो भी दिया है, ये लगा लो एटी परसेंट जो होता है वो थ्री मंथ से ही आता है लगभग, ठीक है। अब बाकी का जो ट्वेंटी परसेंट है वो थोड़ा सा प्रीवियस मंथ से हो सकता है, but most of the time eighty percent current affairs आपके जो करंट जो मंथ्स होते हैं उन्हीं से ही बने होते हैं, ठीक है। जैसे आप ये लगा लो अक्टूबर नवंबर दिसंबर का अगर किसी ने कर लिया तो बेस्ट है, उससे ज़्यादा अगर जो करना चाहता है तो वो शायद वो बहुत पहले से कर रहा हो तभी इतना सारा कर पा रहा है, क्योंकि छः महीने का करंट अफेयर्स दस से बारह दिन में कर पाना ये एक बहुत बड़ी चीज़ होती है, हर कोई नहीं कर पाता, ये वही कर पाता जो स्टार्टिंग से करता आ रहा हूँ। तो ये अपडेट था जो मैंने आप लोगों को इस वीडियो के थ्रू दे दिया है, और आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बताते रहना कितना क्या कवर अप कर लिया आप लोगों ने। और जिनका मेंस नहीं है वो S B I P O mains के लिए कर लो, मतलब जब तक रिजल्ट नहीं आता तब तक कुछ कह नहीं सकते, तो तब तक कोशिश यही करो, पढ़ते रहो, हाँ, खुद को मोटिवेटेड रखो। और जो मैंने इससे जो प्रीवियस वीडियो बनाई थी उसमें आप लोगों का काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स था, मतलब जो नाइन्टी फाइव परसेंट अगर मैं कहूँ या फिर नाइन्टी नाइन परसेंट कॉमेंट बहुत ही पॉजिटिव थे, सबने बहुत ही आ, मुझे मोटिवेट किया ताकि मैं और अच्छे से पढ़ूँ। And thank you so much for supporting me. तो चलो फिर आज की वीडियो में इतना ही। अगर कोई फर्स्ट टाइम चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, मेरी वीडियो को लाइक कर देना। और अब मैं फिर से कल आप लोगों को बताऊंगी मेरा कितना हुआ। और ये अपडेट मैं इसलिए नहीं देती ताकि मैं आप लोगों को let down करूँ, देखो देखो मैंने तो इतना पढ़ लिया, ऐसा कुछ नहीं होता। बल्कि मैं तो ये सोचती हूँ अपने वीडियो के थ्रू आप लोगों को ये बताऊँ मैंने इतना पढ़ लिया, तो जो अगर अपना टाइम वेस्ट कर रहा है तो उसको ऐसा लगे कि नहीं यार जो मेरे साथ के जो स्टूडेंट्स हैं वो इतना कर रहे हैं तो मुझे भी करना चाहिए। तो काइंड ऑफ मोटिवेशन, ठीक है, इस वजह से ये वीडियो बनता है, ऐसा नहीं किसी को मुझे let down करना है, तो ऐसा बिल्कुल भी मत सोचना आप लोग, ठीक है। तो चलो फिर bye bye and take care.